आठ नवंबर 1966 एक असाधारण महिला स्वेतंतरता सेनानी रामेश्वरी नहरू के पुण्नेती थी है माताजी कहकर पुकारे जाने वाली रामेश्वरी ने महिलाओं को जागरुक करने में महत्वपोन भोमी का निभाई और भारत में महिला आंदुलन के इतिहास में आमिट छाप छोली रामेश्वरी नहरू का विवा मोतिलाल नहरू के भतीजे ब्रेजलाल नहरू से हुआ था रामेश्वरी नहरू ने अपनी इस भूमिका की शुरुवात प्रयाग राज के आनंद भवन से की थी ये भवन महिलाओं के मुद्दों के लिए संघर्ष और मात्रिभूमी की स्वाधीनता के लिए स्वतंत्रता सेनानियों की कर्म भूमी था रामिश्वरी नहरू ने हिंदी में पहली महिला पत्रिका स्त्री दर्पन की शिरुवात 1909 में इहलाबाद से की थी इस्तरी दरपन के माध्यम से उन्होंने महिलाओं के अधिकारों के लिए आवाज उठाई। रामिश्वरी नहरू महिला भारत संग और All India Women Conference की सक्रिय सदसे थी। उन्होंने वैश्यालियों से छुड़ाई गई महिलाओं को आश्रे देने के लिए नारी निकेतन शिरू किया प्रिटिस सरकार ने जब 1928 में शारेरिक संबंध बनाने के लिए लड़कियों की सहमती की आयू तै करने के बारे में Age of Consent समिती बनाई तो रामिश्वरी इसमें एक मात्र भारती महिला से दस्य थी। इस समिती की रिपोर्ट ने ही बाल विवा रोक्थाम अधिनियम की नी महिलाओं के पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला कर चलने की हिमायत करने वाली रामिश्वरी ने कहा था। 1955 में भारत सरकार ने रामिश्वरी नहरु को विशेश रूप से विद्वाओं, अनाथों, बच्चों और बुजर्गों के पनर्वास में उनके उल्लेखने योगदान के लिए पद्म भोशन से सम्मानित किया। उन्हें 1961 में लेनिन शान्ती परुसकार भी प्रादान किया इनके पिता मोका पलनी सामी थेवर, शिवगंगा सामराज्य के दूसरे राजा बने थे, लेकिन मारुथू बंधू अधिक समय तक महल में नहीं रह पाए। ये दोनों 20 साल की आयू ही पार कर पाए थे कि आरकोट के नबाव ने इस्ट इंडिया कंपनी के सेनिकों के साथ म 1857 के सिपाही विद्रों से 50 साल से भी अधिक समय पहले मारुथू पांडियार भाईयों ने अंग्रेजों की दमनकारी नीचियों के खिलाफ संघर्ष का नेतरतों किया था। ताबर तोर हमले किये तो कंपनी ने अपना विशाल बल भेज कर दोनों भाईयों को पकड़ लिया और उनके सैकडों समर्थकों को मार डाला। लटका दिया गया लगभग 500 लोगों को फांसी दी गई थी। इस सामोहिक भांसी के साथ ब्रिटिश इस्ट इडिया कंपनी और उसके सहयोगियों ने भारत के दक्षणी राजियों के उस भीशन विद्रों को दबाने में सफलता हासिल की जिसका एतिहास के पाठ्थे पुस्तोकों में बमुश्किल उलेख मिलता है। मारुथू बंधू वायू गती विज्ञान में माहिर थे। उन्होंने भाले और वालारी के कई रूपों का भी अविशकार किया। मारुथू बंधू ने उपनिवेशवात के प्रारंभिक चरण के दौरान भारत में गुरिल्ला युद्ध रणनीती की भी शुरुआत की। उनके सम्मान में अक्तूबर 2004 में एक स्मारक डाक्टिकर जारी किया गया। हर साल लोग अक्तूबर में कालियार कोविल मंदिर में मारुथू पांडियार गुरु पूजा करते हैं।